SAMAN SANGH की जो आज संगति चल रही है, जो संगीति हमारी चल रही है, वो संगीति हम लोग सुबह छः बजे से लेके और रात ग्यारह बजे तक मना रहे हैं। भारत के इतिहास में विजयदशमी, ashok धम्म विजयदशमी या डॉक्टर Ambedkar विजयदशमी या समण विजयदशमी या समण संघ विजयदशमी पहली बार हम लोग बेशक जूम पर हैं, क्योंकि सब अपने अपने घर में होते हैं, उल्लास में होते हैं, तो सभी का आना संभव नहीं होता और बहुत सारे कार्यक्रम लगते हैं। तो हम जुड़े हुए हैं, जुड़ने से मतलब है वो चाहे वर्चुअल है चाहे वो एक्चुअल है, क्योंकि अगर हम वर्चुअल जुड़े हैं तो मन से जुड़े हुए हैं और सुबह छः बजे से लगातार यहाँ आ रहे हैं और जा रहे हैं और बातचीत कर रहे हैं। अभी ये महिलाओं की संगति है, तो यहाँ हम विजयदशमी या ashok धम्म विजयदशमी या डॉक्टर Ambedkar विजय धम्म दशमी या समण धम्म विजयदशमी है क्या, किन चीज़ों की हम विजय करते हैं और किन चीज़ों पे हम दशमी के दिन मनाते हैं, ये कार्यक्रम कब से चल रहा है और क्यों चल रहा है। पुराने अगर बुद्ध के इतिहास के समय जाते हैं और बुद्ध से पहले अगर पुरानी कथाओं में जाते हैं तो कहीं इस तरह के फेस्टिवल के कोई अंग, कोई नाम, कोई जिक्र कहीं नहीं मिलते। पर इस फेस्टिवल का जो क्रियाकलाप है, जो कार्यनीति है और जो इसमें परंपराएं हैं और जिस तरह से ये मनाया जाता है, उससे बहुत सारी बातें हमें बिल्कुल स्पष्ट दिखाई देती हैं। कौन सी बहुत सारी बातें हैं? सबसे पहली बात तो यह है कि ये इसकी आरंभ कैसे होता है, क्योंकि हमारे पुराने भारत में जो साल है जिसको ईयर बोलते हैं उसको बरस बोलते हैं, बरस। और बरस का मतलब होता है बरसा से। बाद में संस्कृत करके इसको वर्षा बोला गया, पर असली शब्द है बरसना, बरस। तो पानी बरसता है हर साल, तो हम साल दर साल कहते हैं पिछले बरस ऐसा हुआ, अगले बरस ऐसा हुआ, चार बरस पहले ऐसा हुआ, यानी चार वर्षावासों से चार जो बरसात हुई है उनसे पहले क्या हुआ। तो साल दर साल हम बरसात से बरस से नापते थे। आज भी हम इसको बरस बोलते हैं। बीस बरस का लड़का है, बीस बरस की लड़की है, अस्सी साल, अस्सी बरस का है, ऐसे बोलते हैं। साल बोला करते थे साल के पेड़ के हिसाब से। तो यहाँ चौमासा लगता है भारत के अंदर। ये चौमासा, चतुर्मास, चार मास ये भारत के अंदर ही लगते हैं, क्योंकि भारत की जो भूमि है उसकी जो भौगोलिक स्थिति है वो इस प्रकार की है कि यहाँ के नॉर्दर्न रीजन में और साउदर्न रीजन के अंदर जो बादल आते हैं समुद्र से, जो गर्म हवाएँ पानी भर के आती हैं, समुद्र का पानी लेके आती हैं, वाष्प बन के, भाप बन के, वो यहाँ हिमालय की ठंडी जो हवाएँ उनसे मिलके बारिश करती हैं। और ये बारिश जब आरंभ होती है और जब ख़त्म होती है तो चार महीने का टाइम लगता था पुराने समय में, इसलिए चौमासा बोलते थे, चतुर्मास बोलते थे। तो चौमासा चतुर्मास जब लगता है तो बुद्ध के बाद में एक परंपरा आरंभ हुई, क्योंकि बुद्ध से पहले कहीं सिस्टमेटिक तरीके से भिक्खु या भिक्खुणियाँ, यानी कि जो प्रचारक थे, जो बात को बताने वाले थे, वो ऐसे लोग नहीं थे जो नियमबद्ध तरीके से लोगों को जानकारी और ज्ञान देते हों। बुद्ध ने यह व्यवस्था आरंभ की। जब बुद्ध ने यह व्यवस्था आरंभ की तो ये समस्या आई कि बारिश के दिनों में भिक्खु निकल नहीं सकते, क्योंकि बार-, बारिश के दिनों में कुंभ हो जाते थे। कुंभ मतलब गड्ढे हो जाते थे, कुंभ का कारण हो जाता था, यानी बारिश कुंभ बनाने का, घड़े बनाने का, घड़े जैसे गड्ढे बनाने का मिट्टी के अंदर कारण बन जाती थी। और मेघनाद बहुत हुआ करते थे, यानी कि मेघों की गर्जना बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। कीड़े होते थे, सांप बिच्छू निकलते थे और कीड़ों का प्रजनन का समय होता था। पक्की सड़क नहीं होती थी, बिजली नहीं होती थी, रोशनियाँ नहीं होती थी, तो शाम के समय अंधेरा हो जाता था, जानवर निकलते थे तो भिक्षुओं को खतरा रहता था। इसलिए चार महीने बारिश में निकलने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी और लोग भी अपने घरों से सुनने के लिए नहीं आते थे। तो भिक्षुओं ने एक जगह रहने का नियम बना लिया कि वो एक जगह रहेंगे, पर जब एक जगह रहेंगे तो खाना कैसे खाएंगे, क्योंकि भिक्खु खाना बना नहीं सकते, भिक्खु खाना उगा नहीं सकते। ये नियम है उनका, विनय है उनका कि वो ना खाना उगा सकते हैं, यानी खेती नहीं कर सकते हैं, और ना ही वो खाना बना सकते हैं। उनको बना बनाया खाना चाहिए, क्योंकि वो सिर्फ एक टाइम खाते हैं जितना वो जीने के लिए काफ़ी है, बारह बजे से पहले, यानी दोपहर से पहले। तब घंटा बारह बजे घड़ी नहीं होती थी, दोपहर बोला करते थे। तो उस समय ये नियम बना कि जहां भिक्खु ठहरेंगे वहां आसपास के जो लोग हैं वो धम्म सीखने के लिए आएंगे और खाना लेके आएंगे, धम्म सीखेंगे, धम्म के बदले में खाना देंगे। तो नियम बना कि खाना किसको देना है, कैसे देना है। तो ये नियम बना कि ये भिक्खु जो ठहरते हैं इनको वन बाई वन खाना देंगे। वन बाई वन उनको खाना जाता था। फिर जब जैसे जैसे बारिश का समय आगे बढ़ता था और आषाढ़ के बाद सावन के बाद भद्रपाद आता था, तो भद्रपाद के समय में <clears throat> थोड़ी बारिश होने के बाद में खेतों को तैयार किया जाता था ताकि मिट्टी पलट सके। तो लोगों ने नियम बना लिया कि एक दिन खाना ये वाले लोग देंगे, यानी इक्यासी को कुछ लोग देंगे, जो द्वितीया है उसको कुछ और लोग देंगे, जो तृतीया है उसको कुछ लोग और देंगे, जो चतुर्थ है उसको और देंगे। ऐसे करके उन्होंने चंद्रमा की कलाओं के हिसाब से दिन बांट लिए, पंचमी, छठ, सत, अठ करके।
और जिन जिन के परिवार में जो जो महापुरुष उनकी माताएं और उनके पितर थे, यानी मातु और पितर थे, उनकी डेथ के हिसाब से, निर्वाण के हिसाब से उन्होंने दिन बांट लिए और भिक्षुओं को खाना दे के आने लगे और खाना देते थे और वहाँ पे धम्म सीखा करते थे, vipassana साधना सीखा करते थे। कुछ गंजे हो जाया करते थे, कुछ गंजे नहीं होते थे। एक टाइम का खाना खाते थे और भिक्षुओं की तरह उपवास करके रहते थे। नियम वहाँ से चलने लगा। ये नर सारा काम करते थे क्योंकि रास्तों में अंधेरे हो जाते थे तो महिलाएं नहीं जाती थी, तो सारे पितर जाया जाया करते थे। तो इसलिए इसको पितर पक्ष बोलते हैं। पितर पक्ष यानी कि मेल का पक्ष, मेल ही जाएगा। इसको बाद में साधना बोलने लगे और साधना से ये श्राद्ध हो गया। श्राद्ध शब्द पाली का नहीं है। उसके बाद में जो मातन हैं, जो मातु हैं, उनका ध्यान साधना सीखने का समय आया तो जितने पितर थे, जितने नर थे, वो सब खेतों में जाने लगे और जो माताएं हैं वो अपने यहाँ दस दिन का कार्यक्रम करने लगी। ये कार्यक्रम असयुज में आता है। असयुज का मंथ जो अब चल रहा है उसमें तो पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरा दिन, यानी भद्र की जो भद्र मास की जो पूर्णमासी है, उसके बाद जो दिन आता है इक्यासी, द्वासी, तिरासी, ऐसे करके ये मनाने लगे। तो महिलाओं को सिखाने के लिए नियम था महिलाएं ही सिखाएगी, यानी महिलाओं को सिखाने के लिए भिक्खुणी ही आएगी, भिक्खु नहीं आ सकता, ये नियम है धर्म का। इसलिए महिलाओं को सिखाने के लिए जिन्होंने सती पट्ठान के कोर्स महिलाओं ने कर रखे हैं, वो सती माताएं सारी की सारी आती थीं और वो घर में आके सिखाती थीं कि आपको कैसे vipassana साधना करनी है, कैसे सीखना है। उधर फसल का टाइम भी होता था, तो फसल का टाइम होने की वजह से, क्योंकि बीज बोना है खेतों में धान का या जौ का, जौ का बोना है क्योंकि रबी की फसल है, या गेहूं का बोना है, गेहूं बाद में आया पर जौ बोया करते थे, तो उसको उगा कर देखते थे तो दस दिन में वो उग जाता था, ताकि पता चले कि खेतों में जो हम बीज डालने वाले हैं वो उगेगा भी या नहीं। बेसिकली कृषि प्रधान हमारा देश रहा है। तो दस दिन तक महिलाएं सीखती थीं। पहले दिन बहुत ज़्यादा दुर्गम काम करती थीं। दुर्गम काम करने वाला जो शब्द है ये बना है, जो दुर्ग बोलते हैं। दुर्ग क्या होता है? दुर्ग बोलते हैं बेसिकली कि पहाड़ों पे कुछ कठिन रास्तों पे अगर कोई इमारत बनाई जाए तो उसे आजकल दुर्ग या दुर्ग बोलते हैं, और उस काम करने वाले को दुग्गा बोलते हैं, यानी दुर्गा बोलते हैं कि इतना कठिन काम किया है तो ये दुग्गा हो गई, दुर्गा हो गई। तो महिलाएं पहले तीन दिन भूखी रहती थीं, वो साधना करती थीं, वो सुबह से लेकर शाम तक उनको सिखाया जाता था। तो पहले तीन दिन बड़े मुश्किल होते थे, तो कहते थे ये दुर्गम काम है, दुग्गा हैं ये लोग, ये इतना मुश्किल काम कर रही हैं। फिर बाद के जो तीन दिन आते थे, जो चौथा, पांचवा, छठा दिन था, उसमें उनको सारा का सारा जितना भी सती पट्ठान होता था वो सिखाया जाता था और माताएं उनको सिखाया करती थी जो सीखी हुई हैं। और सातवें आठवें दिन मंगल गाथाएं और दान होता था, जो महिलाएं आई हैं सिखाने के लिए उनको, सती माताओं को। और सातवें आठवें दिन ही जो कन्या है घर के अंदर, जिनको छोटी छोटी बच्चियां हैं, उनको सिखाने के लिए एक दिन के लिए बैठाया जाता था, जिसको आज के समय आप कन्या पूजा बोलते हैं। पूजा का मतलब होता है पूरी जानकारी, तो कन्याओं को, कन्याओं को पूरी जानकारी दी जाती थी।
और दसवें दिन उनको vipassana साधना पूरी करने के बाद में कहते थे कि हमने vipassana साधना करके अपने आप को साध के अपनी सारी बुराइयाँ निकाल के अपने आप को शुद्ध कर लिया, अब हमने अपने आप को जीत लिया। दसवें दिन अपने आप को विजय प्राप्त कर ली तो Vijay Dasmi हो गई। ये कार्यक्रम चलता था। उसके बाद में पाँच दिन बाद पवारना स्टार्ट हो जाती है। पवारना का मतलब है कि भिक्खु और भिक्खुणियाँ पाँच दिन बाद जो ये आएगी पूर्णमासी, उसके बाद वो सारे के सारे अगले एक महीने तक अपने जो जहाँ उन्होंने निवास किया है, जिनको विहार बोलते हैं या जिनको मंदिर बोलते हैं या आराम बोलते हैं, वहाँ से निकलकर वो पूरे देश में जाएँगे, भ्रमण करेंगे और गांव-गांव जाके पढ़ाएँगे और सिखाएँगे। उसको पवारना बोलते हैं। पवारना पवन से बना हुआ है, पवन का निवारण करना, यानी पवन की तरह खुलना और चलना, तो पवारना हो जाएगी। तो ये धम्म का एक प्रोसेस चलता था पूरे साल से साल में, और ये चौमासे में आता था, इसलिए इसको चौमासा बोलते थे, चतुर्मास बोलते थे। और सावन का मतलब होता है बताना, यानी सुनना। सावन का मतलब होता है सुनना, और सावन का मतलब सुनना होता है, और सावन का मतलब होता है भाषण देना, यानी बोलना। तो सुनने और सुनाने का महीना सावन हुआ करता था। इस प्रकार ये सारी चीज़ें चलती थी और हम अपने बुराइयों पे जीता करते थे। तो जो महिलाएँ रमती थीं vipassana साधना में, उनको रामरी, रमई, रमाई बोला करते थे, और जो नर रमते थे साधना में उनको राम बोला करते थे कि ये रम रहा है, ये राम है, और जिस जगह वो रमते थे उसको आराम बोला करते थे। तो भारत के अंदर हजारों राम हैं और हजारों रामरी और रमाई हैं और रमाई माता हैं, बहुत ज़्यादा हैं। इसलिए भारत के अधिकतर लोगों के नाम के आगे जो मूल लोग हैं, जो रमते हैं, उनको आगे पीछे उनके नाम के आगे राम वगैरह मिलते हैं, जगह जगह राम की नाम मिलते हैं। ये क्रियाएं प्रतिक्रियाएं लगातार चलती रहती हैं। तो ये जो शब्द है जिसको हम रावण बोलते हैं, ये पाली का शब्द है, राव से बना है। राव का मतलब है अपने अंदर की चिल्लाहट, अपने अंदर की बेचैनी, यानी बेचैनी और चिल्लाहट को राव बोलते हैं। तो जो रमता है उसका राव दूर हो जाता है, यानी उसका रावण दूर हो जाता है। रमन और रावण, यानी रमण करने से रावण दूर हो जाता है। vipassana साधना करेगा तो उसके अंदर की चिल्लाहट और झिल्लाहट शांति में बदल जाएगी और वो ठीक हो जाएगा। इसलिए बोलते हैं कि अगर आप रमोगे तो आपके अंदर का रावण मर जाएगा। बाद में ये प्रतीक चिन्ह बनाए गए, और जो प्रतीक चिन्ह बनाए गए वो बड़े मज़ेदार थे। जैसे मेघनाथ का, ये अभी की बात है, पचास साठ साल पहले तक कहीं कोई कुंभकर्ण या मेघनाथ या जो रावण है वो कहीं फूका नहीं करते थे, ना ही उनमें कोई आग लगाया करता था, ना ही वो कोई बनते थे। ये अभी की बात है, भास्कर अखबार आया हुआ है, कल का अखबार है सत्तर तारीख का, आप उसमें पढ़ सकते हैं, नागपुर से लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि पहला जो रावण है वो साठ सत्तर साल पहले कहाँ बना और कितना छोटा था, और फिर हर साल कैसे बनते गए और कैसे ये फैलाए गए। ये प्रतीक चिन्ह है, क्योंकि मेघनाथ चला गया, बारिश का जो मेघ माने बारिश है और नाद माने गर्जना है, बारिश की गर्जना चली गई तो खुशी मनाते थे। तो कुंभकर्ण चला गया, यानी जो कुंभ का कारण था, गड्ढों का होने का, बारिश का जो कारण था वो चला गया, तो खुशी मनाते थे।
और रावण चला गया। रावण का मतलब है दस बुराइयाँ चली गई। जो दस बुराई हैं, जो दस बुराई लगातार बुद्ध ने बताई, वो बुराइयाँ रमने के बाद में, साधना करने के बाद में चली जाती हैं। बुद्ध ने ही दस बुराइयाँ बताई और बुद्ध ने ही दस अच्छाइयाँ बताई पारमिता की। इसलिए जो दस अच्छाइयाँ ग्रहण कर लेता है वो विजयी हो जाता है, या जो दस बुराई छोड़ देता है वो भी विजयी हो जाता है। आप दोनों में से एक काम कर लें, या तो अपनी बुराई छोड़ दें तो अच्छाई अपने आप आ जाएगी, और या अच्छाई ग्रहण कर लें तो बुराई अपने आप चली जाएगी। एक काम करना है, आपकी विजय हो जाएगी दसवें दिन। तो ये हर साल अपने पापों को, अपने खराब कामों को, अपने मन को शुद्ध करने के लिए लगातार लगातार ये चलता था। पर ये साल में यही दस दिन नहीं है जो होता है। दसवीं हर महीने में दो बार आती है। हर महीने में दो बार दसवीं आती है और गर्मियों की दसवीं और सर्दियों की दसवीं प्रमुख है, क्योंकि तब मौसम बदलता है, तब फसल का कटना या फसल का बोना आता है, तो फसल का ये फेस्टिवल है, फसल का त्यौहार है, उस समय टाइम होता है। फसल कटने के बाद भी महिलाओं के पास में, नरों के पास में टाइम होता है, और फसल जब लगा देते हैं उसके बाद भी समय होता है, तो उसी समय ये आती हैं। और मौसम बदलता है तो खाना कम खाने से जो इम्यूनिटी है वो बढ़ जाती है, और vipassana साधना करने से मन शुद्ध हो जाता है, तो स्वास्थ्य बढ़ जाता है, शरीर अच्छा हो जाता है। ये उपवास और ये व्रत है, ये वहीं से चलता है। व्रत जो शब्द है उसको बोलते हैं कि जो बुराई है उससे विरत रहना, यानी बुराई कौन कौन सी है? बुराई पाँच बताई हैं हमारे लिए, उनसे विरत रहना है। तो पाँच बुराइयों में एक झूठ बोलना है, एक नशा पता है, एक व्यभिचार है, एक इसके अंदर हत्या है, और एक इसके अंदर जो चोरी है वो है। यानी panchseela की पाँच बुराई हैं, इनसे विरत रहना है। विरत का मतलब बाद में वारित करके बोला गया है, ये इनको वारित नियम बोले जाते हैं कि इनको नहीं करना है और पांचों को नहीं करना है, इसका उपवास करना है आपने, यानी कि इसको छोड़ना है। खाना छोड़ने के लिए नहीं बोला हुआ है, खाना तो कम खाना चाहिए। वैसे भी भिक्खु सारे कम ही खाना खाते थे और सभी को खाना कम खाना बताया गया है कि रात का खाना तो बंद ही कर दें तो बेहतर है। खाना कम करें, इन ये जो बुराइयाँ हैं इसको खाने के लिए मना किया हुआ है, इसका उपवास रखना होता है, इसका वारित नियम है, इससे व्रत रहना है, इसका व्रत रखना होता है। पर व्रत की परिभाषा बदल गई, लोग सोचने लगे कि भूखे रहने से हमारे पाप धुल जाते हैं। भूखे रहने से नहीं धुलते, भूखे रहने से आपका शरीर ठीक हो सकता है, पर मन आपका जब ठीक होगा जब आप इन बुराइयों को ग्रहण करना बंद करेंगे। ये बार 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 वो बताते थे और इसकी प्रैक्टिस चलती थी। इसलिए जो व्रत है, जो वारित नियम है, वो कभी भी लोग कर सकते हैं उसको, इसके बहुत सारे नियम हैं और ये लगातार चलती रहती है। दो अठवीं आती हैं महीने के अंदर, उन अठवियों में कर कर सकते हैं। दो अमाव, एक अमावस आती है, एक पूर्णमासी आती है, दो, तो महीने में चार वारित नियम तो आज भी लोग मनाते हैं। पर भूल गए वो कि ये परंपरा कहाँ से चली और कैसे चली, और परंपराओं का सब मिक्सिंग हो गया, लोगों ने अपनी छाप लगा दी, लोगों ने अपना उसमें नाम लिख लिया, इसलिए थोड़ी सी दिक्कत आ गई। पर अब धीरे धीरे जैसे जैसे जानकारी बढ़ रही है वैसे वैसे ये दिक्कत दूर हो रही है। तो Vijay Dasmi पे हम सबको चूँकि अपने बुराइयों का दस बुराइयों पे विजय पानी है, तो ऐसा प्रण करना चाहिए कि हम अपने गलत काम कम से कम कम से कम कम से कम करें।
आदत पड़ी होती है, इतनी आसानी से छूटती नहीं है। जो लोग vipassana करके आते हैं उनको भी बड़ी मुश्किल होती है, वहाँ भी बड़ी दिक्कत होती है, पर धीरे धीरे जैसे आदतें आती हैं वैसी आदतें चली भी जाती हैं। अगर आप एक बार ठान लेंगे कि अब हमको panchseela का पालन करना है, अपने आप को शुद्ध करना है, तो उससे आप मजबूत हो जाएंगे। आप मजबूत होंगे तो आपका परिवार मजबूत हो जाएगा, और अगर आपका परिवार दमदार और मजबूत होगा तो आपका संघ भी मजबूत हो जाएगा, और आपका अगर संघ मजबूत होगा तो फिर आपको कोई हिलाने वाला, आपको कोई मारने वाला, आपको कोई ख़त्म करने वाला दुनिया में पैदा हुआ नहीं। जो लोग सच्चे होते हैं उनके पास सबसे बड़ा बल होता है, और जो लोग झूठे होते हैं उनके पास सबसे ज़्यादा निर्बल होता है, यानी निबल होते हैं, उनके पास कोई बल नहीं होता। झूठे का कोई पैर नहीं होता, झूठ बहुत तेज़ी से भागता है और सच्चाई हमेशा अडिग रहती है। इसलिए दशहरा मनाते हैं ताकि हम बुराइयों पर विजय प्राप्त कर सकें और बुराइयों को जीतकर अपने आप को, अपने परिवार को शुद्ध कर सकें। और ये फेस्टिवल समणों का है और समणों के लिए है और समणों के द्वारा है। इसको समझने के लिए इस बात को समझना चाहिए कि डॉक्टर Ambedkar ने इसी दिन चुना, खास तौर से 14 अक्टूबर 1956 को, जिस दिन Vijay Dasmi थी खास तौर से, और नागों की राजधानी उन्होंने चुनी, जहां उन्होंने ये बताया कि आपको 22 प्रतिज्ञाएं माननी है। 22 प्रतिज्ञाओं में 5 वारित नियम भी हैं, यानी panchseela भी हैं, और बाकी चीज़ों को मानने के लिए उन्होंने मना भी किया है। हमको उनकी बात माननी चाहिए और हमको अपना Vijay Dasmi उसी हिसाब से मनाना चाहिए जैसे हम पहले से मनाते आ रहे हैं। इकट्ठे हों, उपवास रखें, खाना कम खाएं, बुराइयां हटाएं, बच्चे सब आपस में मिलें जुलें, एक दूसरे की खुशी हो और कम से कम हम गलत काम करें और ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे काम करें, तो हमारी विजय होनी आरंभ हो जाएगी और हम अजय हो जाएंगे। फिर हमको कोई नहीं जीत सकता। ऐसा पहले भी हुआ है और ऐसा अभी भी होगा, और ऐसा समण संघ में जितने लोग हैं वो सब जानते हैं, और अधिकतर लोग यहाँ शुद्ध और साफ मन से आते हैं और शुद्ध साफ होते जा, जा रहे हैं। यही समण संघ की ताकत है। मेरे शब्दों में अगर कहीं कोई खराबी हुई हो तो मैं संघ से माफ़ी मांगता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ नमामि। किसी का कोई प्रश्न हो तो पूछ लें।
साधु।